हाई अब्रीवन वेलकम वेक टू कावे प्राशल में सपना वोफ़ली आप समें लोग बहुत ही अच्छे हैं और अच्छे से ग्लास पो अटेंड करते हैं सो थैंक यू एंड चैनल पे नए हो सो प्लीज चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब जितना जादा हो सके करते रहेगा जैसे कि मैं बार-बार यह कहती हूँ कि आप लोगों के सपोर्ट से बहुत ही जादा इनर्जी मिलती है बहुत ही अच्छा करने की बहुत ही अच्छा क्लास देने की अनर्जी मिलती है चैनल को लाइक शेयर सबस्क्राइब करते रहीगा जितना ज्यादा हो से के क्लास को वाइडल करिए और जैसे कि क्या हमारा आज का पिछली क्लास में हमने देगा था लेटर चाइड़्ूर्ट तक पूरा हो गया था क्या क्या हो गया है अगर बात करें प्रिनेटल स्टेज इंफैंसी और अरली चाइड़्ूर्ट लेटर चाइड़्ूर्ट आज हम बात करें किसोरा वस्था क्या होती है क्या किसोरा वस्था क्या होती है से इसके बारे में, highest Ś sport बहुत ही जाधा β़स्ता क्या है, इसमें क्या चीज़ rasp शेयर रहुए और यहां से question क्या भार है बार बार और और रिपीट हुए हैं इस बार सीटेट के लिए तो most important topic है यह child development में stages of development बहुत ही most important topic है अगर बात करें topic की तो बहुत ही ज्यादा important topic है अब आईए देखते हैं आईए class को continue करते हैं तो जैसे कि क्या हमने आपको क्या बताया आज हम basically क्या देखेंगे adolescence adolescence it means किसोरा अस्था दिखें किसोरा अस्था यह adolescence कैसे लिया गया है किस सब्द से लिया गया है तो यह बात करेंगे यह latin word है क्या latin word है adosial क्या adosial जिसकी मीनी क्या है which means to grow maturity that's clear my point क्या कि लिये क्या है adosial which means to grow maturity it means क्या maturity means क्या होता है परिपक्पुता कि यह जो समय होता है किसोरा अस्था में क्या होता है इंसान परिपक्पुता ही ओर जाता है उसके अंदर धीरे धीरे क्या होता है maturity development होती है क्या maturity development होती है परिपक्पुता development होती है क्या परिपक्पुता development होती है तो यहां दो चीज़े समझ में आई मेचेयोटी की बात करेंगे तो क्या यह परिपक्पकुता कहते हैं मेचेयोर हो ना परिपक्पकुता ठीक है और फिर क्या बताते हैं एक स्टैनले हॉल USA के साइंटिस्ट है अमेरिका के विज्ञानिक है इस्टेनले हॉल जिन्होंने कुछ अलग ही इसके बारे में explain किया कि इसे किसका period क्या कहा जाता है ठीक है तो इन्होंने क्या कहा कि देखिए इन्होंने कहा adolescence adolescence is the period of stress and storm इसे क्या कि अगर बात करने किस ने कहा तो इस्टेनले हॉल की यूज़े के साइंटिस्ट है इसमेरिका के वज्ञानिक है इस्टेनले इस्टेनले हॉल यूज़े के साइंटिस्ट है ठीक है क्या यूज़े के साइंटिस्ट है जीहोंने क्या कहा adolescence is the period of stress and storm अगर बात करें कि इस्टेस की तनाओ एवं तनाओ एवं तूफान क्या कि इन्होंने किस का period कहा इस्टेनले हॉल ने क्या कहा तनाओ एवं तूफान का समय है क्या जो किसोरा आवस्था है ये तनाओ एवं तूफान का समय है किसने था ये काफी बार कुछा गया है कि stress and storm मतलब तनाओ एवं तूफान की आवस्था किसे कहते हैं तो ये आप याद रखिएगा कि कि इसकी से कहते हैं एडॉरेशन को कहते हैं ठीक है यहां तक छीजें आपको clear हो गई होंगी ठीक है और इसका जो time period होता है वो 12 to 18 year होता है ठीक क्या 12 to 18 year होता है 12 to 18 year होता है ठीक है और फिर उसके पास में पिवर्टी बहुत जल्दी चाती में चुर्टडी बहुत जल्दी से आती है ठीक है और फिर इसमें होता है अन्ली अनली इडॉल्चेंश इंड की पूर्भ की सोरा अवस्था अभी को ये पूछ लेता है early early adolescence तो कूर्व की सोरा वस्ता जिसमें क्या होता है इसकी अगर हम बात करेंगे ठीक है क्या? कि early adolescence की बात करेंगे तो 12 से 16 इसका जो time period है 12 से 16 ठीक है और फिर बात करेंगे क्या? later adolescence later Adolescence की बात करेंगे It means उत्तर की सोरा वस्था जिसमें हम बात करेंगे उत्तर की सोरा वस्था में सोला से अठारा इसका टाइम है ठीक है सोला से अठारा That's clear यहां तक चीज़ें आपको clearly समझ में आ गई होंगी और फिर इसमें क्या देखते हैं कि emotional change बहुत जादा emotionally change होता है सामबेगी परिवर्टन बहुत तेजी से होता है क्या emotionally emotionally changes emotionally changes की बात करेंगे सामबेगी परिवर्टन और फिर उसके बाद देखेंगे ठीक है one way series कर देते हैं ठीक फिर अब क्या बोलते हैं इसे transitional period भी कहते हैं क्या transitional period इट मीज परिवर्टन का काद transitional period transitional period इट मीज परिवर्टन का काद और इसमें पता है क्या होता है बिद्रो की भावना बच्चों के अंतर बिद्रो की भावना बहुत तेजी से development होती है क्या बिद्रो की भावना बिद्रो की भावना अबिकास होना यहां तक चीजें आपको बहुत ही अच्छे से clearly से समझ में आ गई होंगी कि actual में यह है क्या ठीक है actual में यह होंगी क्या ओके दिर हम आप क्या देखेंगे कि देखिए हमने अपनी क्या discussion किया adolescence के बारे में हमने discussion किया जिसका time period क्या है 12 से 18 year क्या 12 से 18 साल तक इसका समय काल है क्या 12 से 18 year तक इसका समय है फिर मैंने आपको क्या बताया कि यह जो adolescence है वो latin word Dear sear से लिया गया है रिख मींस to grow maturity जो किसकी ओर ले जाता है परिपकक很好 की ओर ले जाता है कि यह दो बताया कि परिपक अरल ले जाता है फिर उसके पास हमने क्या बताया कि एडॉलसेटी is the period of stress and storm क्या जो adolescence period है वो तनाव और तूखान का period है समय है क्या तनाव इंसान stress में भी रहता है जो बच्चा होता है 12-18 जा कह सकते हैं 12-18 एरकर जो बच्चा होता है उसके अंदर maturity होती है काफी चीजों को study को लेके और भी काफी चीजों को अपने career को लेके काफी stress उसके अंदर होते हैं क्या काफी stress होते हैं फिर क्या मैं और इस ने बताया था इस्टैल ने बताया था यूएल से के साइंटिस्ट थे ठीक है हैं उसके बाद से हमने क्या बताया क्या पूर्ग की शोरा उस था जिसमें क्या होता है 12-16 एयर तक यसका टाइम है और लेटर इडलर्थन उप्तर की शोरा उस था सोला सथारा और फिर emotional य परिवर्तन बहुत तेजी से होता है क्या सामवेगी परिवर्तन बहुत transitional period केसा कि प्रिवरतन का काल कि सकते हैं जो बच्चा के फिजिकल धेफलक्मेंट होता है सारीरिक विकास होगा उसका physical li Salutесь के उसकि छीजों के डीफिसाइझ काल transitional period कि हुए खिरे रइचेंजें को बुह सुह होता है और साम बेगिक, mental skill भी development होगा, तो बहुत सारे इसमें changes जाएंगे, बच्चों को नई चीज सीखने का भी होगा, गुस्सा भी आएगा, भै भी होगा, इस सारे चीजों का development होगा, फिर बिद्रो की भाउना, थोड़ी थोड़ी बात की गुस्सा आ जाना, गुस्से में मारने काटने के लिए तयार हो जाना, कि नहीं मैं ऐसे कर दूँगा, वैसे कर दूँगा, बच्चों के अंदर ये भाउना हो जाती है, तो आई होग यहां का चीजे आपको बहुत ही अच्छे से clear हो गई होगी, यहां कोई डाव नहीं होगा आपका, ठीक है, दिन जैसे की हम क्य अगर इसमें से इन पांचों अवस्थाओं से, पांचों से स्टेजेस से अगर आपको थोड़ी भी कर्व्यूजन कहीं भी किसी भी पॉइंट पे हो, आप कमेंट्स कर सकते हैं, रिबलाई आपको जरूर से जरूर मिलने वाला है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी आपको रिबलाई मिलना है, बस थोड़ा सा सपोर्ट आपको करना है, कि ये सारी चीजें, आप समझने का प्रयास करें, जैसे मैं समझाने का प्रयास करती हूं, दोनों को बहुत जरूरी है, आपको बहुत अच्छा समझाना चाहती हूं, और आपको समझने का प्रयास करना तभी चीजे दोनों में balance होगा, ठीक है, और अगर कोई confusion हो, और प्लीज टेल मी, reply आपको ज़रूर मिलेगा, और आप थोड़ी सी बाते कर लेते हैं, कि आप सभी लोग कैसे हैं, और कैसे आप सब की चल रही है इस study, क्या हाल है आप सभी का हाल है, बेहाल है, जो भी है आप बता सकते हैं, ऐसे भगवान करें, आप सभी लोग बहुत ही अच्छे से रहो, कोई भी problem ना हो, और अच्छे से अपनी study पे focus करो, अपने goal को achieve करो, मेरी wishes आपके साथ है, और मेरा support आपके साथ है, कभी भी जो की पीछे नहीं हटेंगे, जो भी करना होगा, जैसे भी करना ह पर अच्छे से रहे हैं, करते हैं ना कच्छों की चाल चलते रहो, सफलता अपने आप मिलनी जाएगी, बस वर्द करते रहो, ठीक है क्या वर्द करते रहो, तो जैसे कि आज का सेसन अगर आपको अच्छा लगा हो, तो प्लीज लाइशे और सब्स्राइब कर दीजेगा, और यदि आप चैनल पर नए हो, तो प्लीज चैनल को लाइश, सेयर, सब्स्राइब, जितना चाहता हो सके, कर दीजेगा, ओके, तो आज की ग्लास ही पर ओवर करते हैं, मिलते हैं कर, ओके?